Hello students, welcome to sk education. So last lecture में हम लोगों ने न्यूटन का सेकंड लॉ और Momentum डिस्कस किया था। इस लेक्चर में हम लोग Newton's third law of motion discuss करने वाले। ये जो Newton's third, third law of motion एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसको समझने में आपको बहुत मज़ा आएगा, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बना रहना। एक बात और, इसको लेकर के बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी आज हम लोग उसको भी थोड़ा दूर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो जैसे फर्स्ट लॉ का कुछ आ, उसका लॉ था, सेकंड वाला जो कुछ लॉ था उसका मैंने स्टेटमेंट लिखा था, तो हम लोग इसका भी स्टेटमेंट लिख लेते हैं, ठीक है। It states that it states that when a body exerts force on second body, then the second body exerts a force, exerts force, exerts, uh, sorry यहाँ पर एक मिनट, exerts equal, uh, sorry थोड़ा सा, exerts an equal and opposite force on first body. I hope आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है। तो यह उसका कुछ स्टेटमेंट है। अब स्टेट, इस स्टेटमेंट में क्या है, when a body exerts force on second body then the second body exerts an equal and opposite force on the first body, ठीक है। मतलब कि जब एक बॉडी है वो किसी दूसरे बॉडी पर जब Force अप्लाई करती है तो ये सेकंड बॉडी जो है वो भी इस पर equal and opposite force apply करती है। अब वो कैसे, तो देखो अगर ये इस बॉडी पर पाँच न्यूटन का Force लगा रही है, ठीक है, ये बॉडी इस दूसरे बॉडी पर पाँच न्यूटन का Force लगा रही है, तो ये सेकंड बॉडी भी इस फर्स्ट बॉडी पर पाँच न्यूटन का ही Force लगाने वाली है, मतलब इक्वल एंड ऑपोजिट Force।
इसको कुछ कुछ ऐसे भी देखते हैं कि आ, आपने अपने फ्रेंड को मारा, आपके फ्रेंड ने भी आपको मारा, तो वो एक एक्शन एंड रिएक्शन, तो वो ऐसा नहीं है कि वो एक्शन एंड रिएक्शन है, वो एक्शन रिएक्शन हो ही नहीं सकता है। क्यों नहीं हो सकता है वो भी हम लोग जानेंगे, ठीक है, थोड़ा रुको, ठीक है। तो ये आप लोग को समझा कि अगर हम लोग एक बॉडी दूसरे बॉडी पर Force लगाती है तो दूसरी बॉडी भी फर्स्ट बॉडी पर Force लगाती है, जो वो Force कैसा होता है, वो Force इक्वल होता है और अपोजिट होता है, ठीक है, इक्वल होता है और अपोजिट होता है। इक्वल और अपोजिट का क्या मतलब है कि उसका मैग्नीट्यूड इक्वल होता है, मैग्नीट्यूड इक्वल होता है, और उसका जो अपोजिट, अपोजिट मतलब क्या है, उसका जो डायरेक्शन है वो अपोजिट होता है, ठीक है, उसका जो डायरेक्शन है वो अपोजिट होता है। इसको एक और वर्ड्स में लिख सकते हैं, ठीक है, इन अदर वर्ड्स, जो कि बहुत सारे बुकों में यही लिखा हुआ होता है, ठीक है। वो क्या लिखा होता है, every action has an equal and opposite reaction. Every action has an equal and opposite reaction, मतलब हर एक्शन का एक इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन होता है। इसके हम लोग बहुत सारे एग्जांपल्स देखते हैं, उसका टेंशन मत लो, ठीक है। पहले इसको समझो कि ये क्या मैं, मैं क्या बता रहा हूँ। तो देखो, एक बॉडी दूसरे बॉडी पर Force लगाएगी तो दूसरी बॉडी भी फर्स्ट बॉडी पर Force लगाएगी, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट होगा और दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा, पाँच न्यूटन तो ये भी पाँच न्यूटन। चलिए आप लोग एक बार इसको लिख लीजिए, फिर इसके कुछ मिसकंसेप्शंस होते हैं वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो, उसके लिए हम लोग को कुछ कुछ रिक्वायरमेंट होती है कि कौन-कौन से चीज़ों पर ये जो न्यूटन का थर्ड लॉ है वो लग सकता है। तो उसके लिए जो सबसे पहला है कि third law of motion के जो रिक्वायरमेंट है उनमें से जो फर्स्ट रिक्वायरमेंट है वो ये है कि it acts on two different bodies, ठीक है, it acts on two different bodies. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कि न्यूटन का थर्ड लॉ अगर मेरे को लगाना है तो मेरे पास दो बॉडी होनी चाहिए। मैं सिर्फ इस एक बॉडी पर एक्शन भी लगाऊं उसी पे रिएक्शन भी हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता, इंटरनली भी नहीं एक्सटर्नली भी नहीं, ठीक है। मतलब कि न्यूटन का थर्ड लॉ अप्लाई होने के लिए हम लोग को कोई भी दो बॉडी, दो बॉडी चाहिए। ये दो हो सकती है, कोई भी दो हो सकती है, लेकिन एक से काम नहीं चलेगा। अगर ऐसा होगा कि पृथ्वी में सिर्फ आप ही रहने वाले हो और आप ही में एक्शन रिएक्शन होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इंटरनली एक्सटर्नली दोनों बोल रहा हूँ, ठीक है। तो it acts on two different bodies, मतलब डिफरेंट वर्ड को ध्यान देना कि टू डिफरेंट, दो, दो, दो डिफरेंट बॉडीज पर ये काम करता है, ठीक है। दो डिफरेंट बॉडीज पर ये काम करता है। अब एक और लॉ है, एक और रिक्वायरमेंट है जो कि बहुत ज़्यादा है, मतलब इस वाले से थोड़ी ज़्यादा वो इम्पोर्टेंट है। वो क्या है, तो देखो वो है कि ये हो गया ना, it acts on two different bodies, हाँ ठीक है। Action reaction pair has forces of same nature, same nature. Same nature का यहाँ पर क्या मतलब है, तो सेम नेचर का यहाँ पर ये मतलब है कि अगर एक force मतलब एक्शन वाला force फ्रिक्शन force है तो जो रिएक्शन वाला force होगा वो भी फ्रिक्शन force ही होगा, ठीक है। अगर एक्शन वाला force ग्रेविटेशनल force है तो जो रिएक्शन वाला force होगा वो भी ग्रेविटेशनल force ही होगा। अगर एक्शन वाला force मैग्नेटिक force है तो जो रिएक्शन force होगा वो भी मैग्नेटिक force ही होगा, ठीक है। अदरवाइज ऐसा कुछ कि अगर एक, एक ग्रेविटेशनल force हो, एक्शन वाला जो ग्रेविटेशनल force हो और जो रिएक्शन वाला force हो वो मैग्नेटिक force हो, तो वो एक्शन रिएक्शन कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। उनका जो नेचर है वो सेम होना चाहिए। नेचर से क्या मतलब है कि एक force जो रहेगा कॉन्टैक्ट तो कॉन्टैक्ट, नॉन कॉन्टैक्ट तो नॉन कॉन्टैक्ट। आई होप आपको वो समझ गया होगा कि action reaction pair has forces of same nature, उनका जो नेचर है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसको देखकर हम लोग ऐसा सोचते हैं, देखो बहुत सारी जगह पर ये पढ़ाया भी जाता है लेकिन जो कि गलत है, ठीक है। जैसे मान लो ये टेबल है, ठीक है, ये टेबल है, यहाँ पर एक बुक रखी है, बुक रखी है, कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है समझ लो, ठीक है, एक बुक रखी है। अब बताया जाता है कि यहाँ पर नीचे से लग रहा है ग्रेविटेशनल force यानी कि एमजी। ये एमजी कैसे क्यों, वो हम लोग ग्रेविटेशन में पढ़ेंगे, अभी समझ के रखो कि इस पर लग रहा है ग्रेविटेशन force और ये उसके एक्शन हो रहा है एमजी का, ठीक है, और ये उसको रिएक्शन दे रहा है नॉर्मल force, ठीक है, ये उसको रिएक्शन दे रहा है नॉर्मल force. तो नॉर्मल force और एमजी force ये दोनों action reaction force है ऐसा कहा जाता है, जो कि गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि देखो जो नॉर्मल force होता है, नॉर्मल force जो सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है, वो वाला जो force होता है वो एक कॉन्टैक्ट force होता है, कॉन्टैक्ट force. और जो ग्रेविटेशनल force होता है, जो ग्रेविटेशनल force होता है वो नॉन कॉन्टैक्ट force होता है, वो नॉन कॉन्टैक्ट Force होता है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर नीचे mg लग रहा है और ऊपर उसका नॉर्मल लग रहा है, जबकि दोनों एक कॉन्टैक्ट है एक नॉन कॉन्टैक्ट है, तो ये action reaction pair हो ही नहीं सकता, कभी नहीं हो सकता। अगर ये action reaction pair होना है इसको, तो इसका जो फोर्सेस होंगे, जो दोनों फोर्सेस होंगे, action force and reaction force, वो दोनों सेम नेचर के होने चाहिए। कौन से नेचर के होने चाहिए? सेम नेचर के। अब सेम नेचर का ऐसा हो सकता है, ये हो सकता है कि ये टेबल हो, ठीक है, ये टेबल हो और उसके ऊपर मैंने ये बुक रखा है, तो ऐसा हो सकता है कि ये जो टेबल है, मतलब ये जो बुक है, बुक वो इस टेबल को नॉर्मल Force दे रहा हो, वो भी तो कुछ Force लगा रहा होगा, और उसी के रिएक्शन में ये जो टेबल है उस पर उसका दूसरा नॉर्मल Force दे रहा हूँ। तो यहाँ पर हो सकता है action reaction pair, ये भी नॉर्मल Force है, ये भी नॉर्मल Force है, लेकिन यहाँ पर नहीं हो सकता, यहाँ पर हो सकता है action reaction pair पॉसिबल है, यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। बस इतना ध्यान देना कि उनका जो action reaction pair है वो सेम नेचर का होना चाहिए। Action reaction फोर्सेस जो हैं वो सेम नेचर के होने चाहिए। एक ग्रेविटेशनल Force होगा तो दूसरा भी ग्रेविटेशनल Force होगा, एक मैग्नेटिक Force तो दूसरा भी मैग्नेटिक Force होगा, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक Force जो चार्जेस के बीच में लगता है तो दूसरा भी इलेक्ट्रोस्टैटिक Force ही होने वाला है। ठीक है, आई होप आपको ये समझ गया होगा। एक बार आप इसको भी नोट कर लीजिए, तब तक मैं मार्कर में थोड़ा सा इंक पोर कर देता हूँ। ठीक है, चलिए, तो आई होप आपको वो भी समझ गया मैं आ गया होगा। हम्म, थर्ड वाला लिखते हैं। ठीक है, थर्ड वाला क्या है? तो थर्ड वाला ये है कि जो फोर्सेस होती हैं, forces are collinear, forces are collinear. Collinear का मतलब होता है सेम लाइन में। को, को, को का मतलब क्या होता है? सेम, को मतलब होता है सेम, और लीनियर मतलब एक लाइन में। ठीक है, लीनियर मतलब तो समझते हो ना, एक लाइन में। ठीक है, तो सेम लाइन में फोर्सेस आर कोलिनियर मतलब जो दोनों Force लगने वाली है वो सेम लाइन में लगने वाली है। सेम लाइन का मतलब क्या है वो समझो। अब देखो, जब आप लोग इलेवेंथ में जाओगे तो आप लोग को टॉर्क करके एक, एक Force होता है वो पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, कपलिंग Force होता है वो आप लोग को पढ़ना पड़ेगा। तो अभी उसका छोटा सा देख लो। टॉर्क क्या होता है? एक ऑब्जेक्ट है, टॉर्क क्या होता है? एक ऑब्जेक्ट है, और इस ऑब्जेक्ट पर मैं यहाँ से भी ऐसे Force लगाऊंगा और यहाँ से भी ऐसे Force लगाऊंगा, दोनों साइड से। जैसे आप लोग वो, आ, टंकी देखे हो, टंकी, तो उसमें जब हम लोग पानी टंकी में से बाहर आता है टैप, तो उसमें से हम लोग ऐसा गोल गोल घुमाते हैं ना, तो देखो गोल गोल घुमाते हैं तो वो टैप, टैप ही ये समझ सकते हो आप लोग एक तरह से। देखो अब देखो आप लोग उसको कैसा ऐसा करते हो ना, ऐसा ऐसा करते हो, तो ऐसा करते हो तो क्या आप कर रहे हो, आप एक ऊपर साइड Force लगा रहे हो, एक नीचे साइड Force लगा रहे हो, बरोबर, ऐसा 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 कर रहे हो ना। तो आप एक ऊपर साइड Force लगा रहे हो और एक नीचे साइड Force लगा रहे हो। तो यहाँ पर ये होता है कि फोर्सेस इक्वल होते हैं, इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड इक्वल होता है, डायरेक्शन भी ऑपोजिट है, तो इसको भी हम लोग action reaction force समझ लेते हैं, लेकिन ये action reaction force नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि फोर्सेस जो होती हैं, एक्शन रिएक्शन जो force होनी चाहिए वो कोलिनियर होनी चाहिए, ये कोलिनियर नहीं है। हाँ, मैग्नीट्यूड में इक्वल होती हैं, जो मैं टॉर्क की बात कर रहा हूँ, जो कि आप लोग इलेवेंथ में ट्वेल्थ में पढ़ोगे, ठीक है, टॉर्क की बात कर रहा हूँ। तो इनमें क्या होता है, ये उनका मैग्नीट्यूड सेम होता है, इनका डायरेक्शन भी ऑपोजिट होता है, लेकिन फिर भी ये एक्शन रिएक्शन नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि जो फोर्सेस होती हैं वो कोलिनियर होनी चाहिए और यहाँ पर ये कोलिनियर नहीं है, ठीक है। इसको ध्यान रखना कि जो फोर्सेस होती है वो कोलिनियर होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? कोलिनियर। कोलिनियर मतलब सेम लाइन में, ठीक है। अभी आज तक का सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन, जो कि ये अक्सर लोगों को एक्शन रिएक्शन पढ़ने के बाद ये लगता है, या तो वो खुद ही से सोच लेते हैं कि पहले एक्शन होगा उसके बाद रिएक्शन होगा। बोलो, आप लोग भी ये सोचते हो कि पहले एक्शन हुआ उसके बाद रिएक्शन हुआ, पहले एक्शन हुआ उसके बाद रिएक्शन हुआ, आप लोग भी ये सोचते हो। तो यही है कि एक्शन रिएक्शन दोनों एक ही टाइम पे एक साथ होते हैं, उनमें zero point zero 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 one second का भी डिले नहीं होता है, ठीक है, कोई भी डिले नहीं होता है, मतलब नो डिले, नो डिले मतलब कि ज़रा सा भी उसमें डिफरेंस नहीं होता है। अगर आपने एक एक्शन दिया तो उसी टाइम पे रिएक्शन होगा, उसी टाइम पे क्या होगा, रिएक्शन होगा, कोई भी डिले नहीं होता है। अक्सर ये लोगों को लगता है कि पहले एक्शन होगा फिर उस एक्शन के बाद उसका रिएक्शन होगा, ठीक है, लेकिन ये ध्यान रखना, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट सभी है, लेकिन मिसकंसेप्शन जो रहता है वो इस वाले का थोड़ा ज़्यादा रहता है, नो डिले वाले का, नो डिले वाले का, क्योंकि लोगों को लगता है कि पहले एक्शन उसके बाद रिएक्शन। इसका एग्जांपल देखो, यहाँ पर एक वॉल है, अगर उस वॉल पर मैंने पंच मारा, वॉल है उस पर मैंने पंच मारा तो मुझे दर्द कब होता है? जैसे मैं तुरंत मारता हूँ वैसे ही मुझे दर्द होता है। मैंने, मैं, मैंने क्या किया, मैंने वॉल पर Force लगाया ना, Force लगाया, एक मिनट रुको, अगर ये वॉल है, मैंने वॉल पर Force लगाया, मैंने वॉल पर Force लगाया, तो जब मैं वॉल पर Force लगाऊंगा तो मैंने एक्शन किया तो वॉल भी मेरे ऊपर Force लगाती है, इसीलिए तो मुझे दर्द होता है। तब वॉल भी तो मेरे ऊपर Force लगाती है, अगर मैं वॉल पर Force लगा रहा हूँ तो वॉल भी तो मेरे ऊपर Force लगा रही है, इसीलिए तो मुझे दर्द होता है। अगर वॉल मेरे ऊपर Force नहीं लगाती तो मुझे दर्द क्यों होता? मैं सिर्फ दीवार को मार रहा हूँ तो दीवार को ही लगना चाहिए, दीवार ही टूटनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। दीवार को मारते टाइम दीवार तो टूटती है, हम लोगों को भी दर्द होता है, ठीक है, हम लोगों को भी दर्द होता है। तो हम लोग एक, जितना जिस मैग्नीट्यूड से हम लोग दीवार को मारते हैं उसी मैग्नीट्यूड से दीवार भी हमको मारती है।
अब वो दिखता नहीं क्योंकि वो नॉन लिविंग है, ठीक है। तो देखो मैंने पाँच न्यूटन का Force लगाया तो दीवार भी पाँच न्यूटन का ही Force लगाएगी, दोनों Force इक्वल एंड ऑपोजिट होंगे। देखो मैं इस साइड मार रहा हूँ, दीवार इस साइड Force लगाएगी, मेरा जो Force का डायरेक्शन है वो इस साइड है, दीवार के जो Force का डायरेक्शन है वो इस साइड है। तो आप लोग को समझ गया होगा कि नो डिले मतलब कि मैंने मारा तो जैसे ही मैंने मारा उसमें बिना कोई देरी किए, माइनस में भी या तो ज़ीरो में भी कोई भी देरी नहीं होती है, कोई भी डिले नहीं होता है। जैसे ही मैंने दीवार पे Force लगाया वैसे ही दीवार मुझ पे Force लगाती है। ऐसा कभी देखे हो कि मैंने दीवार को मारा और मैं रुक गया और उसके आधे घंटे बाद मैं अपने हाथ को ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, आधे घंटे बाद मुझे पता चल रहा है कि मैंने दीवार को मारा था और मुझे दर्द हो रहा है। ऐसा कहीं देखे हो क्या? नहीं देखे हो। क्यों? क्योंकि उसमें कोई डिले होता ही नहीं है ना, कोई डिले नहीं होता है। जैसे दीवार को मारोगे वैसे ही आपको रिएक्शन मिलेगा। अब मान लो आपका फ्रेंड है, आपने उसको मजाक मजाक में एक खींच के लगाया ऐसे, ठीक है, देखे हो कभी ऐसे किसी को मारे हो ऐसे तेज से? तो जब आप लोग तेज से मारोगे तो आप लोग मारते तो हो कि सामने वाले को दर्द हो, मारते क्यों? ताकि सामने वाले को दर्द हो, लेकिन वहीं पे वो कुछ नहीं करता, वो बस खाता रहता है। तो उ-, उसको जब ऐसा मारते हो गाल पे, ठीक है, तो आप जब उस पर एक्शन करते हो तो उसके जो चीक्स हैं, उसके जो गाल हैं, वो इस पर रिएक्शन करते हैं। अब मारते हो तो सिर्फ उसको दर्द होना चाहिए, लेकिन दर्द सिर्फ उसको नहीं होता, दर्द आपको भी होता है। क्यों? क्योंकि जब आपने अपने हाथ से उसके चिक्स पर एक्शन Force लगाया तो उसी टाइम पे, उसी टाइम पे बिना डिले करते हुए उसके चिक्स ने भी आपके हाथ पर रिएक्शन Force लगाया। समझ पा रहे हो कि कोई भी डिले नहीं होता है, फोर्सेस कोलिनियर होते हैं, action reaction pair है, same forces of same nature, ठीक है, has forces of same nature, जो फोर्सेस होते हैं वो सेम नेचर के होते हैं और it acts on two different bodies, दो डिफरेंट बॉडीज पर लगता है, ठीक है। I hope आपको ये बहुत अच्छे समझ आ गया होगा। अभी हम लोग इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। चलो देखिए, यहाँ पर लिखा है birds can fly, birds can fly, जो बर्ड्स हैं वो उड़ सकते हैं। हाँ उड़ सकते हैं, क्यों? उन्होंने न्यूटन का थर्ड लॉ नहीं पढ़ा, लेकिन उनको न्यूटन का थर्ड लॉ अप्लाई कैसे करना है वो आता है, वो कैसे अप्लाई करते हैं वो समझो। देखो अभी अगर कोई पक्षी ज़मीन पे बैठा हुआ है तो वो क्या करेगा, वो बैठा हुआ है, वो कहाँ कुछ कर रहा है, ठीक है, वो कुछ नहीं कर रहा। लेकिन जब वो उड़ेगा, बर्ड्स आर फ्लाइंग, यहाँ पर बर्ड्स कैन फ्लाई की जगह मैं बर्ड्स आर फ्लाइंग लिख देता हूँ क्योंकि वही एग्जाम्पल है, और बहुत सारे उसको डिस्कस करेंगे, लाइन लाइन से सब एग्जाम्पल को डिस्कस करेंगे, ठीक है, उसका टेंशन मत लो। बर्ड्स आर flying, birds are flying. तो पक्षी उड़ रहे हैं, पक्षी उड़ रहे हैं। अब देखो वो कैसे उड़ते हैं, पक्षियों का उड़ना, फ्लाइंग ऑफ बर्ड्स, ये न्यूटन के थर्ड लॉ पर डिपेंड करता है। कैसे डिपेंड करता है उसको समझो। जब कोई पक्षी ज़मीन पर बैठा हुआ है तो सिंपल से बैठा हुआ है, वो उस टाइम पे वो नॉर्मल Force लग रहा है वो अलग है, मैं उड़ने की बात कर रहा हूँ। तो उड़ते कैसे हैं, देखो पंख, पक्षी ने जो है अपने पंख ऊपर किए और ऐसे करके नीचे के साइड एक Force लगाया। पक्षी ने अपने पंख ऊपर किए और ऐसे करके नीचे के साइड एक Force लगा, देखो नीचे के साइड। ऐ-, ऐसा है क्या कि वो ऐसे क-, वो उड़ता कैसे उसको समझो। वो इस टाइम पे सिंपल सा ऐसे बैठा हुआ है, उसको लगा कि अभी मेरे को उड़ना है, वो अपने पंख फैलाएगा और जल्दी से ऐसे करेगा, ऐसे। अब ऐसे कर रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो देखो ज़मीन पर एक Force लगा रहा है, वो देखो ज़मीन पर एक Force लगा रहा है, लगा रहा है नहीं लगा रहा है, अपने पंखों से वो ज़मीन पर एक Force लगा रहा है। देखो ध्यान से देखो, ऐसे है, देखो Force लगा रहा है, ज़मीन पर एक Force लगा रहा है। अब ज़मीन पर एक Force लगा रहा है मतलब वो एक्शन Force लगा रहा है, तो ज़मीन भी उसको रिएक्शन देगी, ज़मीन उसको ऊपर के साइड Force लगाएगी ना। अभी वो ऐसे Force लगा रहा है, इसका मतलब वो नीचे के साइड Force लगा रहा है, ज़मीन पर ऐसे नीचे के साइड Force लगा रहा है, देखो नीचे के साइड Force लगा रहा है, तो उसी के रिएक्शन में ज़मीन भी उसको उसके अपोजिट डायरेक्शन में Force लगाएगी जो कि इक्वल मैग्नीट्यूड का होगा। तो जब वो Force ऐसा लगा रहा है नीचे के साइड, तो ज़मीन उस पर Force कैसे लगाएगी, ऊपर के साइड, तो वो ऊपर उड़ जाएगा। ठीक है, ये तो हुआ ज़मीन का कि हाँ एक, एक बार हम लोगों ने मान लिया कि जब वो ज़मीन पर ऐसे Force लगाता है तो ज़मीन भी उस पर Force लगाती है और वो ऊपर उड़ जाता है। लेकिन जब वो पूरा ऊपर उड़ जाता है तब वो कैसे उड़ता है, सोचने वाली बात है ना, तब वो कैसे उड़ता है, तब वो कैसे उड़ेगा? तो उस, उस टाइम पे पता है, उस टाइम पे जो action reaction force होता है वो उसका हवा के साथ होता है। वो उस टाइम पे Force किसके साथ लगाता है, हवा के साथ लगाता है, और उसी के रिएक्शन में हवा भी उस पर Force लगाती है जो कि इक्वल होता है और ऑपोजिट होता है। वो नीचे के साइड Force लगा रहा है तो कोई उस पर ऊपर के साइड Force लगाएगा तभी तो वो उड़ेगा। अगर वही सेम डायरेक्शन में नहीं होता, जिस डायरेक्शन में वो Force लगा रहा है उसी डायरेक्शन में उसको खींचा जाता तो वो तो नीचे चला जाता, समझ रहे हो। वो नीचे के साइड Force लगाता है तो ज़मीन उस पर ऊपर के साइड Force लगाती है और वो पक्षी उड़ जाते हैं। आई होप आपको समझ गया होगा। इसमें कोई भी डिले नहीं होता है, फोर्सेस कोलिनियर होते हैं, ठीक है। वो हवा के साथ फ्रिक्शन Force लगा रहे हैं, ठीक है। फोर्सेस जो होते हैं कोलिनियर होते हैं, कोई भी डिले नहीं होता है। आई होप आपको ये समझ गया होगा कि बर्ड्स आर फ्लाइंग ये न्यूटन्स के third law of motion action reaction का कैसे एग्जाम्पल है। अच्छा, इसमें action reaction pair भी आप लोग को पता होना चाहिए। action reaction pair मतलब किसने एक्शन किया और किसने रिएक्शन किया। तो मुझे बताओ एक्शन पहले होता है कि रिएक्शन पहले होता है, दोनों एक साथ होते हैं, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो पहले एक्शन, ठीक है, एक्शन के तुरंत टाइम पर रिएक्शन होता है, ठीक है। तो पहले एक्शन करोगे उसी का रिएक्शन मिलेगा आप लोग को, जो कि एक साथ मिलेगा। तो पहले पक्षी ने अपने हाथ ऐसे किए, अपने पंख ऐसे किए, तो पक्षी के जो पंख हैं वो जो ज़मीन पर जो ऐसे Force लगा रहे हैं वो क्या होगा, वो एक्शन होगा। और जो ज़मीन पक्षी के पंखों पर Force लगा रहा है वो क्या होगा, वो रिएक्शन होगा। सो आई होप आपको ये बर्ड्स आर फ्लाइंग का एग्जांपल समझ गया होगा कि वो न्यूटन का थर्ड लॉ पर कैसा है। एक मिनट आप इसको देखिए, लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट, तो बर्ड्स आर फ्लाइंग और लॉन्चिंग, लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट का जो मैकेनिज्म है वो सेम होता है, बस उसमें अपथ्रस्ट, अपथ्रस्ट का यूज़ किया जाता है, ठीक है। एक बात ध्यान देना, अब पक्षी उड़ रहा है तो वो अपने पंखों से ज़मीन पर Force लगा रहा है, तो ज़मीन अपने ज़मीन उसके पंखों पर Force लगा रही है, action reaction हो गया, ठीक है। लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट में क्या है, तो देखो लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट से उसमें से जो फ्यूल होता है वो बर्न होता है, ठीक है। फिर उसके बाद वो कुछ गैसेस बाहर निकालता है। अब वो गैसेस जो हैं, वो गैसेस जो हैं, जो एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजिव जो गैसेस हैं वो क्या करती हैं, उस ज़मीन पर Force लगाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा उधर से कुछ धुआँ निकलता रहता है, तो वो धुआँ का जो Force रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है, जो कि ज़मीन पर लगाते हैं। अब वो Force ज़मीन पर लगता है तो उसी के रिएक्शन में वो ज़मीन उसको ऊपर ढकेल देती है, ठीक है। उसने क्या किया, उसने ज़मीन पर Force लगाया तो ज़मीन ने उसके ऊपर Force लगाया। वो Force कैसे लगाएगा, नीचे के साइड, तो ज़मीन उसके साइड ऊपर पे Force लगाएगी, ठीक है। तो ये हुआ जब वो लॉन्चिंग हम लोग रॉकेट करते हैं। अब जब वो रॉकेट आसमान में चला जाता है तब क्या होता है, तब यही action reaction वो हवा के साथ करता है, यही action reaction हवा के साथ करता है। तो बर्ड्स आर फ्लाइंग और लॉन्चिंग ऑफ रॉकेट का लगभग लगभग पूरा सेम ही है कि ये ज़मीन पर, ये भी ज़मीन पर, फिर उसके बाद ये हवा में, ये भी हवा में। आई होप आपको ये भी समझ गया होगा। सो, एक और आप लोगों ने देखा होगा बोट एंड रिवर, ठीक है। बोट एंड रिवर मतलब कैसे, तो देखो आप लोग को मैं बोट, बोट बनाकर दिखाता हूँ। बोट एक कुछ कटोरी जैसा बन गया, चलो बहुत सारी जगह, हम्म, अभी लग रहा है बोट, हाँ लग रहा है। अब देखो ये वाटर है, कौन सा, कोई भी समझ लो ये वाटर है, यहाँ पर किनारा है, ठीक है, यहाँ पर किनारा है। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि अक्सर जब कोई यहाँ पर, यहाँ पर कोई ऐसे सुपरमैन खड़ा है, मान लो आप ही खड़े हो, ठीक है, तो पहले तो नाव चलती रहती है, नाव चलती रहती है। अब जैसे ही नाव चलती रहती है तो आप लोग ध्यान से देखोगे, अगर इसको किनारे पर जाने तो क्या करेगा, तो किनारे पर, किनारे पर जाने तो जैसे ही बोट थोड़ा सा किनारे के पास आती है तो पता है ये लोग क्या करते हैं, ये लोग उधर कूद जाते हैं, इधर कूदते हैं, ऐसा कूदते हैं, देखा रहेगा ना, कूदते हैं, ऐसा कूदते हैं। तो कूदते टाइम ये लोग पता है क्या करते हैं, कूदते टाइम ये लोग अपने पैरों से इस बोट को पीछे के साइड ढकेलते हैं, इस बोट को पीछे के साइड ढकेलते हैं। ध्यान से देखिएगा, इस बोट को पीछे के साइड ढकेलते हैं तो उसी के रिएक्शन में ये जो बोट है इनको आगे के साइड ढकेलती है, इनको आगे के साइड ढकेलती है। मतलब कुछ देर बाद पता है कैसा होगा, ये ऐसे चल रहे थे, बोट किनारे पर आ गई तो इन्होंने ऐसे जंप मारी और जंप मारकर जो बोट है उसको पीछे के साइड ढकेला और उसी के रिएक्शन में बोट ने इनको आगे के साइड ढकेला। कुछ देर बाद ये सिनारियो कैसे हो जाएगा, तो कुछ देर बाद का सिनारियो हम लोग इधर देखते हैं। चलो बोट ऐसा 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 मान लो, ठीक है। तो बोट पता है, बोट यहाँ पर थी पहले, तो वो थोड़ा सा पीछे चली जाएगी, थोड़ा सा पीछे चली जाएगी, एक मिनट, ठीक है, थोड़ा सा पीछे चली जाएगी। क्यों? क्योंकि उसने अपने पैरों से Force लगाया ना, थोड़ा सा पीछे चल जाएगा। और ये क्या होगा, ये आगे चले जाएगा, ये आगे चले जाएगा सुपरमैन, ठीक है, ये आगे चले जाएगा, यहाँ पर किनारे पर पहुंच जाएगा। ये आपको समझा कि जब वो जैसे किनारा आएगा, ठीक है, जैसे सीशोर आएगा तो ये उसको बोट को पीछे के साइड ढकेलेगा, तो बोट इसको आगे के साइड ढकेलेगी। एक्शन ये देगा, बोट रिएक्शन देगी, ठीक है। The foot on the boat वो क्या होगा, एक्शन होगा, और जो बोट ऑन द फुट वो क्या होगा, वो रिएक्शन होगा। आई होप आपको समझ गया होगा। अच्छा, ये एक एग्जाम्पल हो गया कि वो बोट से कूद रहा है। एक और एग्जाम्पल होता है, आप लोगों ने स्विमिंग करते हुए देखा है, स्विम, स्विमर लोग स्विमिंग कैसे करते हैं, ऐसे ऐसे करके देखो, ऐसे। तो ध्यान से देखो ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, व्यू चेंज करूं, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये मैं पानी को पीछे के साइड ढकेल रहा हूँ। ध्यान से देखो, किसी ऐसे स्विम करो, स्विमर को देखा है क्या जो ऐसे ऐसे करके स्विम करता हो? नहीं, स्विमर लोग ऐसे स्विम करते हैं, ऐसे। तो ये पता है ये क्या कर रहे हैं, ये पानी है, मान लो ये पूरा पानी भरा हुआ है, तो स्विमर लोग क्या कर रहे हैं पता है, पानी को देखो पीछे के साइड ढकेल रहे हैं, देखो पानी को पीछे के साइड ढकेल रहे हैं, पानी को पीछे के साइड ढकेल रहे हैं। तो पानी को पीछे के साइड ढकेल रहे हैं, पानी को पीछे के साइड पुश कर रहे हैं, तो वाटर क्या करेगा, वाटर उनको रिएक्शन देगा, ये एक्शन, वाटर उनको देगा रिएक्शन। अब ये पीछे के साइड ढकेल रहे हैं तो पानी कैसे, पानी आगे के साइड ढकेलेगा ना, पानी आगे के साइड ढकेलेगा। तो जो स्विमर लोग स्विमिंग करते हैं वो भी एक्शन रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है। आई होप आपको समझाओगे। एक बार इसको खुद करके देखना कि आप लोग ऐसे ऐसे कर रहे हो, ऐसे कर रहे हो, ठीक है, तैर रहे हो, तो आप लोग पानी को एक्चुअल में पीछे के साइड ढकेल रहे हो, पानी को एक्चुअल में पीछे के साइड ढकेल रहे हो, तो पानी उसका रिएक्शन दे रहा है और आपको आगे साइड ढकेल रहे हैं और आप लोग तैरने लग जाते हो, आप लोग आगे चले जाते हो, ठीक है। ये होता है वहाँ पर, जो कि न्यूटन के थर्ड लॉ पर ही बेस है।
आई होप आपको स्विमिंग स्विमर वाला वो भी समझा होगा, ठीक है। देखो ऐसे एक बार खुद ट्राई करो, ऐसे पानी को पीछे के साइड ढकेलोगे तो पानी आपको आगे के साइड ढकेलेगा, यही जो है वो एक्शन रिएक्शन। इसमें एक्शन पेयर रिएक्शन पेयर पता होना चाहिए। तो देखो जो आप हाथ से पानी के ऊपर फोर्स लगा रहे हो, ठीक है, वो क्या है, वो एक्शन है। और जो पानी आपके हाथों पर फोर्स लगा रहा है, आपकी बॉडी के ऊपर फोर्स लगा रहा है, वो क्या है, वो रिएक्शन है। वो क्या है, वो रिएक्शन है, ठीक है, वो रिएक्शन है। एक बार आप इसको देखिए, थोड़ा इसके बारे में विजुअलाइज करने का ट्राई कीजिए, विजुअलाइज करने का ट्राई कीजिए, क्योंकि फिजिक्स विजुअलाइजेशन पर ही डिपेंड है। एक बार इसको करने का ट्राई कीजिए। देखिए नेक्स्ट है शूटिंग बाय गन। गन से शूट करते हैं ना, तो देखो गन से शूट करने के टाइम पर यहाँ पर आप लोग बॉलीवुड या हॉलीवुड टॉलीवुड किसी भी वुड को मत लेना। क्यों मत लेना? क्योंकि वहाँ पर वो लोग साइंस को भी फेल कर देते हैं। मुझे नहीं पता वो सब कैसे करते हैं, लेकिन वहाँ पर साइंस लगता ही नहीं है एक तरह से समझ लो, ठीक है। अगर जो भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ उसको बॉलीवुड से, बॉलीवुड मूवीज से ऐसा कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा कि आप लोग गलत पढ़ रहे हो, इसीलिए बॉलीवुड से कंपेयर मत करना, ठीक है। शूटिंग बाय गन आप लोग देखे रहेंगे, जो बड़ी बड़ी बंदूकें होती हैं, ये मान लो कोई बड़ी बंदूक है मान लो, तो देखो जब भी इन बड़ी बंदूकों से गोली ऐसे गोली लगाया जाता है तो इन बड़ी बंदूकों से ऐसे ऐसे देखा आप लोगों ने बॉलीवुड में देखा रहेगा कि ऐसे मारते हैं, डिस्काउंट डिस्काउंट ऐसे, लेकिन ये रियलिटी नहीं होती है। रियलिटी क्या होती है, तो रियलिटी में जो बड़ी बंदूकें होती हैं, जो ज़्यादा भारी होती हैं, जो ज़्यादा पावरफुल होती हैं, उनको हम लोग अपने कंधे से ऐसा लगा कर मारते हैं, उनको हम लोग अपने कंधे से ऐसा लगा कर मारते हैं, अपने कंधे से ऐसा लगा कर मारते हैं। अब देखो जब आप लोग जैसे ही आप लोग गोली मारते हो तो ये जो ये जो बंदूक है ये पीछे के साइड आती है बहुत ज़्यादा फोर्स से, ठीक है, बहुत ज़्यादा फोर्स से, आपका हाथ फ्रैक्चर तक हो सकता है, ठीक है। तो वो पूरी तैयारी कराई जाती है, उसका टेंशन नहीं। तो जैसे ही वो गोली ऐसे आगे जाती है, तो जब गोली आगे जाती है ना, तो वो गोली जो है वो पीछे के साइड एक फोर्स लगा कर जाती है। मतलब अगर ये गन है और उसमें से कोई बुलेट निकल रही है तो बुलेट आगे जाएगी, तो वो जो बुलेट जब आगे जा रही है तो वो इस पी-, इस पे पीछे के साइड एक फोर्स लगा रही है। देखो जैसे मैं ऐसे गोली ऐसे ऐसे मेरा हाथ पीछे की ओर आएगा, देखना फिर से ऐसे मेरा हाथ पीछे की ओर आएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो जब गोली इसमें से निकली तो गोली ने, गोली जब आगे गई तो गोली ने इस पर गोली का एक्शन हुआ, ठीक है। वो उसका मैकेनिज्म गन के अंदर का कुछ और होता है, लेकिन सिंपल सा अभी समझ कर रखो कि गन से जो गोली निकलती है उसको निकालने के लिए एक फोर्स लगता है, ठीक है, वो उसका थोड़ा मैकेनिज्म अलग होता है। लेकिन होता यही है कि होता न्यूटन के थर्ड लॉ पर बेस ही है कि गोली उसमें से निकली तो जब गोली निकलती है तो वो पीछे के साइड इस पे, इस बुलेट पर एक पीछे के साइड एक फोर्स लगा कर जाती है। अब अगर कोई, अब आप लोगों ने बॉलीवुड में देखा रहेगा कि ऐसी बड़ी बड़ी जो बंदूक है तो उनको भी वो लोग एक ही हाथ से ऐसे ही ऐसे ही चला देते हैं, तो और उनका हाथ ज़रा सा भी हिलता भी नहीं है, ज़रा सा भी हिलता भी नहीं है। तो ये क्यों होता है, कैसे, वो तो वही लोग जाने, वो साइंस फेल हो जाता है वहाँ पे। लेकिन रियलिटी क्या होती है, रियलिटी में ऐसे गनों को ध्यान से देखो तो ऐसे पकड़ के मार जाता है, कस के पकड़ा जाता है, क्योंकि उनको भी पता है अगर ढीला ढाला पकड़ेंगे ऐसे ही तो वो, वो जैसे ही ऐसे दबाएंगे, जैसे ही ट्रिगर दबाएंगे तो वो पीछे के साइड जाएगा और पीछे के साइड चोट भी लग सकता है, ठीक है। अब जो छोटी गन होती है उनमें, छोटी गन में देखा होगा बॉलीवुड में ऐसे एक एक उंगली से ऐसे ऐसे ढिशक्याँ ढिशक्याँ ऐसे ऐसे कर देते हैं, लेकिन रियलिटी में दोनों हाथ से, दोनों हाथ से ऐसा कस कर पकड़ा जाता है रियलिटी में, ठीक है। वो छोटी गन के लिए, और बड़ी गन के लिए बड़ी गन को ऐसा कंधे पर ऐसा सपोर्ट दिया जाता है, ठीक है। अगर ये सपोर्ट नहीं देंगे, सिर्फ ऐसे ही चलाएंगे तो ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है, इसलिए यहाँ पर ऐसे सपोर्ट दिया जाता है, उसके बाद ऐसे जिसके ऐसे चलाया जाता है। अब जब उनकी प्रैक्टिस हो जाती है तब वो थोड़ा नॉर्मल हो जाता है, तब उतना नहीं होता, लेकिन स्टार्टिंग में जब प्रैक्टिस कराई जाती है तब वो बहुत ज़्यादा ऐसे फोर्स से ऐसे पीछे लगता है, ढिशक्याँ, ढिशक्याँ, ऐसे। I hope आपको समझ गया होगा ये शूटिंग बाय गन का एग्जाम्पल भी, जो कि किस पर बेस है, न्यूटन के थर्ड लॉ पर बेस है, ठीक है। एक बार इसको भी देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने आपके लिए एक सिनारियो ड्रॉ किया है। इसमें क्या हो रहा है, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा इस तोप में से जब ऐसे दागी जाती है तो उसमें से जो तोप का गोला बाहर निकलता है, जो गोला बाहर निकलता है, जो स्फीयर बाहर निकलता है, वो क्या करता है पता है, यहाँ पर से ऐसे देखो, यहाँ पर हम लोग ऐसे माचिस से ऐसे आग लगाते हैं तो यहाँ पर से आग निकलती है तो वो आग उसको आगे के साइड पुश करती है, ठीक है। यहाँ पर फायर होता है और वहाँ पर वो उसको आगे की साइड पुश करते हैं। स्टार्टिंग में ऐसे ही रहता है, स्टार्टिंग में कंडीशन ऐसे, before firing, after firing, after firing के बाद ऐसा कुछ होता है। तो स्टार्टिंग में क्या होता है, स्टार्टिंग में ऐसे ही रहता है। अब जैसे ही सामने दुश्मन है उसको मेरे को मारना है, मैंने ऐसे माचिस जलाई, आग लगाई, तो यहाँ पर से फायर होता है और ये जो तोप का गोला है ये धीरे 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 नहीं, बहुत तेज बहुत तेज ऐसे बाहर निकलता है। मास है उसके पास, उसका वेलोसिटी हम लोग और बढ़ा देते हैं, Momentum और ज़्यादा कर देते हैं, तो ये क्या करता है, ये आगे के साइड ऐसे जाता है। तो जब ये आगे के साइड जाता है तब क्या होता है पता है, सेम इसमें गन जैसा ही होता है। जैसे ही गन की बुलेट आगे के साइड जाती है तो जो गन रहती है, जो गन रहते है उसको वो पीछे के साइड ढकेलती है। तो सेम ऐसे यहाँ पे हो रहा है, ये जब तोप का गोला आगे के साइड जाएगा तो ये जो कैनन है उसको वो पीछे के साइड ढकेलता है, उसको वो पीछे के साइड ढकेलता है। यहाँ पर देखो स्टार्टिंग में ऐसा था, अब जैसे हम लोग ने आग लगाई, फायर हुआ, तो फायर जैसे ही हुआ तो ये तोप का गोला तो इस कैनन से बाहर निकल गया, लेकिन इसने क्या किया, इसका ओरिजिनल पोजीशन यहाँ पर था और उस, उस, उसके ओरिजिनल पोजीशन को थोड़ा सा पीछे कर दे, देखो वो थोड़ा सा पीछे आ गया है। ऐसा क्यों हुआ है, ये रियलिटी में होता है, ऐसा मत सोचना मैंने बनाया है, ये रियलिटी में होता है।
ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, तो देखो ये आगे जा रहा है, तो जब ये आगे जा रहा है तो इस पर एक पीछे के साइड Force लगा रहा है, इस पर एक पीछे के साइड Force लगा रहा है जिसका मैग्नीट्यूड जो है वो इक्वल है। वो ये जो तोप के गोले तो बहुत भारी होते हैं, आपसे तो उठेंगे भी नहीं, मुझसे भी नहीं शायद से, ठीक है। ऐसा नहीं कि बोलेंगे इतनी बड़ी मशीन को कैसे ऐसे पीछे फेंक दिया, तो फेंका नहीं, ज़रा सा ऐसे डिस्प्लेस किया है, ठीक है। तो ये आगे के साइड जाता है तो इस कैनन को ये पीछे के साइड ढकेल देता है, इस तोप को एज ये पीछे के साइड ढकेल देता है। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा शिवाजी महाराज के ज़माने में, या तो अभी भी, अभी भी ये जो कैनन से जब भी फायरिंग करते हैं तो कैनन को यहाँ पर जो जंजीरों से बांध के रखा जाता है। बांध के क्यों रखा जाता है, क्योंकि जो फायर कर रहा है वो इसके आगे पीछे किधर खड़ा रहेगा और अचानक से कुछ ब्लास्ट ब्लास्ट हो गया, ये जैसे ही आगे जाएगा बहुत Force से इसको पीछे के साइड फेंकेगा और जो इसके पीछे रहेगा वो तो गया। तो इसीलिए इसको बांध के रखा जाता है। बाकी अगर बांध के नहीं रखेंगे तो क्या होगा, तो, तो यही होगा कि वो आगे के साइड जाएगा तो वो पीछे के साइड एक Force लगाएगा, तो यहाँ पर जब इस, इसको ऐसे आग लगा के छोड़ेंगे तो ये एक्शन होगा, this will be action, and उसका रिएक्शन से ये पीछे चले जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये समझ गया होगा कि ये एक्शन होगा और उसके रिएक्शन से ये जो तोप है वो पीछे के साइड चले जाएगा। समझ गए? इसमें एक्शन कौन सा होगा, यही जो ये, आ, जो ये तोप इस पर Force लगा रहे हैं, इस पर ये एक्शन है, और ये जो गोला है ये इस तोप पर जो वापस लगा रहा है वो रिएक्शन है, जब वापस Force लगा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ने बहुत सारे, मैंने आपको बहुत सारे लगभग क्या बोलते हैं क्वेश्चन बता दिए, मतलब एग्जाम्पल्स से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि action reaction क्या होता है, न्यूटन का थर्ड लॉ कैसा होता है। बस इसमें वो मिसकंसेप्शन मत करना। देखो यहाँ पर भी अगर ये Force ऐसे ऐसे लग रहा है ना तो उसका रिएक्शन Force भी लीनियर ही लग रहा है और कोई भी डिले नहीं हो रहा है, दोनों Force सेम नेचर के हैं और तो और दो डिफरेंट बॉडीज़ पर हैं, ये एक डिफरेंट बॉडी है और ये एक डिफरेंट बॉडी है, ठीक है, ये एक डिफरेंट बॉडी है और ये एक डिफरेंट बॉडी है, ठीक है। तो I hope आपको न्यूटन का थर्ड लॉ समझ में आया होगा, आया है तो मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स कराए हैं। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स खुद टाइप करके जो आप लोग आसपास देखते हो action reaction pair के, जो आप लोग न्यूटन के थर्ड लॉ पर बेस हैं, ऐसे जो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं वो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। अभी हम लोग एक छोटा सा NCERT का न्यूमेरिकल कर लेते हैं, इसको आप लोग एक बार देख लीजिए। एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जो कि आसान है, आप लोग को बहुत अच्छा समझ आ जाएगा। पहले खुद से इसका आंसर दे दीजिए, A B C D, hmm, A B C D, ठीक है।
America, Brazil, Canada, D से क्या है, ढोलकपुर, ठीक है। चलो देखो, a book exerts a force of 2 newton downwards. Force एक वेक्टर क्वांटिटी है, उसका मैग्नीट्यूड तो लिखा ही गया है, साथ में डाउनवर्ड्स उसका डायरेक्शन भी लिखा गया है, ठीक है। Into a chair that exerts a force of 5 newton downwards, यहाँ पर भी direction to the floor, it stands on. What is the force that the floor exerts upwards on the chair? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यहाँ पर एक चेयर है, let me draw a chair, simple सा बनाता हूँ, ऐसा कुछ हाई फाई चेयर नहीं कि आप लोग को लगेगा ये क्या बना दिए हो, लेकिन फिर भी थोड़ा अच्छा तो बनाना चाहिए ना, ऐसा थोड़ी है कुछ भी बना दूंगा। ऐसा भी चेयर होता है ना, अरे ऐसा भी तो चेयर होता है, हाँ होता है। तो मैं, हम लोग कहाँ कुछ बोल रहे हैं, हम लोग तो सिर्फ देख रहे हैं। हाँ तो चलेगा ना, होता है ऐसा भी चेयर, या उस पर बुक रखा है। अब ये बुक, बुक, बुक इस चेयर पर कितना फोर्स लगा रहा है? ये जो बुक है, ये जो बुक है, ये जो बुक है, ये इस चेयर पर फोर्स लगा रहा है 2 न्यूटन, वो भी डाउनवर्ड। और ये जो, ये जो चेयर है वो फोर्स लगा रही है इस, इस पर, फ्लोर पर। जो चेयर है वो फोर्स लगा रही है 5 न्यूटन, वो भी डाउनवर्ड, ठीक है, वो भी फोर्स लगा रही है 5 न्यूटन। तो ये जो फ्लोर है, ये जो फ्लोर है, ये इस पर, what is the force that the floor exerts upwards on the chair, इस चेयर पर कितना फोर्स लगाएगा बताओ, कितना फोर्स लगाएगा? इसको एक एग्जांपल समझना। आप लोगों ने अपना वेट मेजर किया है, ठीक है, मेजर किया है तो मेरे को मत बताना कितना। आप लोगों ने वो देखा है वे मशीन, उस पर जब आप लोग खड़े होते हो तो आप लोग को वो कुछ तो बताता है, 50 केजी मान लो बताया। अब मैं अपने साथ, मैं अपने साथ मान लो एक, अ, हाथी के बच्चे को लेके खड़ा हो गया हूँ, ठीक है, उसने मेरा वेट बताया मान लो 50 केजी। अब मैं अपने साथ एक हाथी के बच्चे को लेके खड़ा हो गया हूँ तो वो कितना बताएगा, तो वो मान लो कुछ ज़्यादा ही बताएगा, 150 200 कितना कुछ तो बताएगा ना, मतलब बढ़ जाएगा कि कम होगा, बढ़ जाएगा ना। तो इस टाइम पे उसने किस, कितना बताया, उसने मेरा और उस हाथी के बच्चे का मिलाकर दोनों का टोटल करके बताया है, टोटल करके बताया है। तो सेम वैसे यहाँ पर भी ये जो पूरा सिस्टम है, ये जो पूरा सिस्टम है, ये पूरा सिस्टम, ये फ्लोर और चेयर, नहीं नहीं, ये बुक और ये चेयर, ये बुक और ये चेयर पूरा एक सिस्टम है। और ये पूरा सिस्टम इस फ्लोर पर कितना न्यूटन लगा रहा है, तो 2 न्यूटन तो बुक की तरफ से आ रहा है और 5 न्यूटन चेयर की तरफ से आ रहा है, तो टोटल कितना लग रहा है, तो टोटल लग रहा है 7 न्यूटन।
तो वो सेवन न्यूटन का अगर एक्शन हो रहा है तो रिएक्शन में ये फ्लोर कितना देगा, रिएक्शन में फ्लोर उतना ही देगा जो कि डायरेक्शन ऑपोजिट होगा बट मैग्नीट्यूड सेम होगा। तो यहाँ पर सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की है, यहाँ पर सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की है, तो seven newton is the correct answer. अच्छा, seven newton is the correct answer, ये तो हम लोग समझ गए। तो उसका डायरेक्शन, डायरेक्शन कौन सा होगा, तो देखो दोनों फोर्स कैसे लग रहे हैं, दो न्यूटन भी डाउनवर्ड लग रहा है और पांच न्यूटन भी डाउनवर्ड लग रहा है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट मतलब इसका जो एक्शन फोर्स है वो टोटल सेवन न्यूटन है। तो टोटल सेवन न्यूटन जब डाउनवर्ड लग रहा है तो उसका रिएक्शन फोर्स उसके दूसरे डायरेक्शन में लगेगा, मतलब अगर ये डाउनवर्ड लग रहा है तो रिएक्शन फोर्स अपवर्ड लगेगा। तो यहाँ पर अपवर्ड पहले से लिखा है, लेकिन फिर मान लो कभी नहीं रहता तो भी अपवर्ड भी एक, एक बार देख लेना, ठीक है, अपवर्ड्स, ठीक है। तो आई होप आपको न्यूटन का थर्ड लॉ भी समझ आ गया होगा। अभी अगले लेक्चर में हम लोग या तो Conservation of Momentum पढ़ेंगे या तो इसके कुछ numericals कर लेंगे। अब कौन सा करेंगे वो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले बार ज्वाइन ज़रूर होना, अपने फ्रेंड्स को भी ये नॉलेज शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगले में।